Good evening friends, welcome back to my YouTube channel SHIKSHA COACHING CLASSES. Student, जैसे कि आज आप जानते हैं कि आज बहुत बड़ी मीटिंग होनी थी UPSSSC में। मिस्टर प्रवीण कुमार अध्यक्ष जी, जो कि साथ ही में अपने हमारे परीक्षा नियंत्रक जी साथ में थे, साथ ही में और भी स्टाफ मेंबर साथ में रहे। तो क्या रहा मीटिंग का निर्णय? जैसा कि आप सभी जानते होंगे, आप सभी वेट भी कर रहे होंगे कि किसके बारे में आज मोहर लग गई है, किन रिजल्ट आने वाले हैं, किन रिजल्ट के ऊपर बात हुई है, कौन-कौन सी परीक्षाएँ होंगी और पीईटी के बारे में जैसा कि बात हो चुकी है। तो स्टूडेंट, जैसे कि आपको ऑफिशियली जो ऑफिशियली खबर है, हो सकता है कल न्यूज़पेपर में भी आ जाए, उससे पहले मैं आपको आज बताने जा रहा हूँ। तो क्या रहा है, तो मीटिंग में जैसे कि चर्चा हुई है रिजल्ट पर और आपकी वेटिंग लिस्ट पर और आपके फिजिकल पर, और प्लस जिनके इंटरव्यू वगैरह कंडक्ट कराए जाने हैं उन पर, और जिनकी टंकण वगैरह रिजल्ट जिनके चल रहे हैं काम उन पर। तो जैसा कि अभी प्रोसेस में आप जानते होंगे मंडी परिषद का जो रिजल्ट है वो अभी बाकी है, तो उसका रिजल्ट कंबाइंड ही एक साथ, जैसे कि ये पर जो जिसमें केवल डायरेक्ट जिनका रिजल्ट आउट होना था वो इसमें वैकेंसी थी मंडी इंस्पेक्टर की, और जिसमें एक टंकण वाली थी जिसमें कि टाइपिंग वगैरह थी, स्टेनोग्राफी वाली। तो वो सब क्या है, जब वो पूरा कंप्लीट हो जाएगा तो मंडी परिषद का रिजल्ट आपको देखने को मिल जाएगा बहुत ही जल्दी वेबसाइट पे। उसके ऊपर साथ ही में 2016 की टाइपिंग उसको प्लस साथ ही में जिनके फिजिकल हो गए हैं तो उनके रिजल्ट आने हैं, जैसे कि युवा कल्याण अधिकारी उसका रिजल्ट आने वाला है। साथ ही में आपको मैं बता दूँ कि जो युवा कल्याण अधिकारी के साथ जो अगला फिजिकल इसके बाद होने वाला है वो आवाकारी का होगा, और ये आपका फिजिकल आपका फरवरी में होगा, और ये आपका लखनऊ के स्पोर्ट्स कॉलेज में होगा, जैसा कि मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ। ठीक है, तो साथ ही में कि जिन जिन के होने हैं उनका कार्यक्रम तैयार हो चुका है आयोग में। साथ ही में जिन रिजल्टों पे मोहर लगी है उनमें से एक रिजल्ट है केन सुपरवाइज़र का, ये रेडी है रिजल्ट। साथ ही में जो अगला रिजल्ट है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए तैयार हो चुका है वो है बीडीओ 2018 का, उसकी एसआईटी जांच हो चुकी है। ये रिजल्ट भी आपको अब वेबसाइट पे जनवरी के एंड तक का देखने को मिल सकता है। ठीक है स्टूडेंट्स, अब जूनियर असिस्टेंट 2019 का जो रिजल्ट है इसे मैंने आपको पहले ही बताया था कि इसका रिजल्ट अभी लेट आएगा, तो इसका रिजल्ट जैसा कि बात चल रही है कि इसकी जल्दी से जो आगे का प्रोसेस है इसको जल्दी से जल्दी पहले करा दिया जाए। तो यानी कि जो आपका जूनियर असिस्टेंट 2019 का रिजल्ट है ये आपको फरवरी से पहले देखने को नहीं मिलेगा छात्रों। सबसे एकदम क्लियर कट आवाज़ है कि ये रिजल्ट अभी नहीं आने वाला है जनवरी में, ये फरवरी से पहले नहीं आएगा। ठीक है, अगला मैं बता दूँ एजीटीए की जो वेटिंग लिस्ट है ये जारी होने वाली है, इस पे मोहर लगने ही वाली है, इसका काम थोड़ा सा रह गया है, हो सकता है एक दो दिन में कंप्लीट हो जाए। ठीक है, अब आपके मन में आ रहा होगा कि परीक्षाओं के ऊपर क्या बात हुई, तो परीक्षाओं के ऊपर क्लियर कट अध्यक्ष जी का कहना है और परीक्षा नियंत्रक जी का कहना है कि ये परीक्षाएँ कराई जाएं, और ये परीक्षाएँ कब कराई जाएं, ये अप्रैल से पहले पहले कंडक्ट कराई जाएं, जिनके ऊपर आज चर्चाएँ हुई हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, अगर कोई और रिजल्ट जिसके बारे में मैं जानकारी देना भूल गया हूँ तो मुझे आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई कर दूंगा। जैसा कि आज मीटिंग में जो जो रहा मैं आपको बता चुका हूँ, जैसा कि वेटिंग लिस्ट हुई या फिर आपके जो रिजल्ट हुए। अब कुछ स्टूडेंट होंगे जिनमें से बीपीओ 2016 की, इसके बारे में जानकारी नहीं मिल पा रही है स्टूडेंट्स। 2016 की वेटिंग लिस्ट के पहले आयोग के जो स्टाफ मेंबर से बोल रहे थे आएगी, बट अभी उनका क्लियर कट नहीं है कि आएगी कि नहीं आएगी। बट जो उसके बाद के एग्ज़ाम हैं, जो परीक्षा हैं, जैसे फॉरेस्ट गार्ड हुई या फिर एएसओ की हुई या फिर लोअर मेंस टू की परीक्षा हुई या फिर आपका जेई 2016 2018 की परीक्षा हुई, ये परीक्षाएं अप्रैल से पहले पहले करा ली जाएंगी, जैसा कि सूचना मिल गई है आयोग से आज। बाकी का कल आपको न्यूज़पेपर में ऑफिशियली देखने को मिल सकता है। वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।